पहले तौकते, फिर यास, ये विभिन्न प्रकार के साइक्लोन का नाम सुन के मन में विचार आता है क्या होते हैं, कितनी तरह के होते हैं। एक्चुअली अपनी हवा रफ्तार के आधार पर इनका विभाजन किया जाता है। जितनी तेज़ रफ्तार होती है, गति होती है, उतना ही उग्र होते हैं और इनका नामकरण बदलता चला जाता है। मन में विचार आता है कि ये साइक्लोन होते क्या हैं, कैसे बनते हैं और हरिकेन्स, टाइफून्स, ये डिफरेंट तरह के साइक्लोन जिनका नाम सुनते क्या होते हैं। साइक्लोन एक वृत्ताकार गोले में बादलों के समूह को कहते हैं जो समुद्र तल से उठते हैं और धीरे-धीरे धरती की तरफ बढ़ते हैं। ट्रॉपिकल रीजन यानी लाइन ऑफ कैंसर और लाइन ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच का एरिया, जिसको हम लोग ट्रॉपिकल एरिया कहते हैं, इनमें ये बनते हैं और अलग-अलग जगह पर इनका नाम अलग-अलग होता है। कहीं हरिकेन्स, कहीं टाइफून्स, कहीं विली विलीज। हिंदुस्तान के आसपास के एरिया में इनको साइक्लोन कहा जाता है। बेसिकली जब समुद्र की सतह का तापमान 26 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा हो जाता है बहुत बड़े एरिया में, और वहाँ पर जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर यानी हवा का दबाव कम हो जाता है, तब इनका फॉर्मेशन होता है। अब ये मन में आता है हवा का दबाव या एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है। पृथ्वी के चारों तरफ वायुमंडल एक लेयर बनाती है और उसका दबाव हमारी पृथ्वी पर पड़ता है। वो अलग-अलग सतह पर अलग-अलग होता है। जैसे पहाड़ की ऊंचाई पर जो पड़ता है उसका दबाव अलग होता है, समुद्र तल पर इसका दबाव ज़्यादा होता है। जैसे जैसे हम समुद्र तल से ऊपर की तरफ बढ़ते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता चला जाता है, यानी समुद्र तल पर ज़्यादा होता है, जैसे जैसे ऊपर बढ़ते हैं कम होता चला जाता है। कभी किसी कारणवश अगर समुद्र तल पर इसका दबाव कम हो गया और तापमान ज़्यादा है तो वहाँ उपस्थित गर्म हवाएं ऊपर की तरफ बढ़ने लगती हैं। जैसे जैसे ऊपर बढ़ती हैं और गर्म होती हैं और हल्की हो जाती हैं, उनकी जगह लेने के लिए ठंडी हवाएं जाती हैं या आसपास की हवाएं जाती हैं, तो एक सर्किल यानी साइक्लोन या चक्रवात बनने लगता है और ये धीरे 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 गति से ये धरती की तरफ बढ़ना शुरू कर देता है। ये मेन साइक्लोन का प्रभाव होता है। जैसे इनका आकार कभी-कभी 100 किलोमीटर से लेके 2000 किलोमीटर तक हो जाता है और ऊंचाई इनकी 15,000 मीटर तक हो जाती है। तौकते जो था अरब सागर से उत्पन्न हुआ था, ये बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न हो रहा है और जब सतह के पास पहुंचते हैं तो इनका मॉइस्चर लेवल ख़त्म हो जाता है, तो ये अपने आप नेचुरली ख़त्म हो जाते हैं। धन्यवाद।